असलाम अलेकुम मेरा नाम है आसिफ शाह आप देख रहे हैं इस वक्ट टेक्निकल आसिफ शाह यूट्यूब चैनल आज हम अन्बॉक्सिंग करेंगे ये वाउच आप लोगों को नजर आ रही है जिसका मॉडिल है Z52 Mini यानी Z52 Mini 8 सीरीज की ये स्मार्ट वाउच है इसकी हम अन्बॉक्सिंग करेंगे और इसका आप लोगों को रिव्यू देंगे तो सबसे पहले बॉक्स पर मेंसन जो डिटेल्स हैं वो बताता चलूँ यहां पर स्मार्ट वाउच है और यहां पर NFC दिया गया है और यहां पर Health Monitoring दिया गया है और यहां Intelligent Motion दिया गया है और Bluetooth कॉल दिया गया है बैक पर भी आप देख सकते हैं 45 mm की यह वाउच है और तमाम डिटेल इसके अंदर बैक पर मुझूद है जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ Median China की यह प्रोडेक्ट है आप लोगों को नजर आ रही होगी और अब चलते हैं बिना टाइम जाय कि यह इसकी Unboxing करते हैं और आप लोगों को इसके बारे में बताते हैं लेकिन इसको Unbox करने से पहले अगर आप लोग नूँ आएं हमारे चैनल पर और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और साथी बैल आइकोन को प्रेस करना मत भूलें ताकि हर अपडेट आप लोगों तक पहुंचती रहे चलते हैं इसको Unbox करते हैं और आप लोगों को दिखा देते हैं कि ये किस लोग की ये Smart Watch है बॉक्स आप लोगों के सामने है और 8 Series की ये Watch है इसका Color भी आप लोग देख सकते हैं Pink Color के स्ट्रेप्स हैं और ये Pink Color में ही Order की गई ये यहाँ पर आप देख सकते ये इसके Pink Color के स्ट्रेप्स दिये गए हैं और कोई खास Quality तो नहीं है इसकी लेकिन Average है ये इसे हम यहाँ रख देते हैं और इसका Charger चेक कर लेते हैं ये इसका Donkel Charger दिया गया है और ये यहाँ पर USB Port दी गई है जो आप अपने Charger से Plug करेंगे और इसको आप चार्ज कर सकत हैं इसे भी हम फिलाज रख देते हैं और ये आगई वो Watch जिसका Model मैंने आपको बताया Z52 Mini ये Smart Watch और इसके Rapper को हम Open कर देते हैं और जलती से इसको On करके आप लोगों को इसका Display दिखा देते हैं ये देखें ये On हो गई है और Hello आ गया इस पर और एक से दो सेकेंड के अंदर ये Quick On हो जाती है तो देख लेते हैं इसके अंदर क्या Details हैं और क्या इसका Menu है ये Wall Paper इस तरह से Change हो रहे हैं इसके और ये आप देख रहे हैं मुक्तलिफ Color के Wall Paper इसमें दिये गए हैं 1,2,3,4 और ये 5, ये 6, 6 Wall Paper हैं आप चाहें तो इसमें आप अपनी Image को भी Set कर सकते हैं यहां पर आप देखेंगे ये इसका On-Off का Key दिया गया है और ये Ruler दिया गया है इसमें Back से मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, Back से आप लोग देखें यहां पर आप इसको Connect करेंगे किस तरह से ये Connect होगी Charging आप इसकी Pin चेक करेंगे और इसकी Pin को यहां पर आप इस तरह से बस इस तरह से आप लोगों ने इसको Fit कर देना इसमें जैसे Fit कर देंगे आप इसको Charger में Plug कर दें और ये Charger होना स्टार्ट हो जाएगा अब अगर इसको निकालना हुआ तो इस तरह से आप थोड़ा सा Punch करेंगे निकल जाएगी Camera Stand की वज़ए से थोड़ा सा मैं इसको Open करने में ये देखें ये इसका Menu आ गया दुबारा दिखा देते हैं ये देखें Wallpaper है और ये इसका Menu आ गया स्कुछ आएं तो आप इस तरह से Turn Out भी कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे ये इसका Icon दिये गए हैं और ये Screen Off हो गई दुबारा प्रेस करेंगे तो ये अब ये Menu आ गया फिर इसको प्रेस करेंगे ये Wallpaper आ जाएगा दुबारा इसको प्रेस करेंगे Menu आ जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे इससे भी Same होगा और दुबारा प्रेस करेंगे तो ये Menu आ जाएगा चाहिए इसके आइकोन दिये गए हैं इसकी application इसके brochure के अंदर भी उसका QR code दिया गया होता है और जिसको आप download करके इसको आप अपने mobile से connect कर सकते हैं यहाँ पर आपको message का notification आएगा और इस तरफ से आप देखेंगे तो ये wallpaper change होंगे अब उपर की तरफ करेंगे आप इसको तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ icon बने वे हैं जिन icon के अंदर आप देख सकते हैं ये dialer आ गया वो आप इस तरह से dial कर सकते हैं इसको और यहाँ से backspace से खतम कर सकते हैं अच्छा यहाँ पर आप देखेंगे ये इसका qr code आप इसको अपने mobile से scan करें और scan करने के बाद आप इसकी application को download करें और complete इसकी जो guide है वो आपको इस application के ही धुरू आपको इसके मुकम्मिल features देखने को मिलेंगे यहाँ से आप इसको qr code को scan करके download अब्लोड कर सकते हैं और देख लेते हैं क्या है इसमें यहा देखेंगे तो यहाँ आपकी phone book अगर connect हुआ वहाँ गा आपका mobile से साथ तो phone book show हो जाएगी और देख लेते हैं इसमें यहाँ देखेंगे तो यह अगर music bluetooth आपने connect किया है तो music भी यहां से connect कर सकते हैं टाइम इसकी कम सेट की विए चन सेकेंड की जो फॉरन स्क्रीन आफ हो जाती है यहां से आप म्यूजिक भी प्ले कर सकते हैं और यह देखें यह स्टेप काउंट करने के लिए अगर आप वॉक कर रहे हैं तो यह उसके लिए स्टेप काउंट कर दिया गया है और जो आपको सूट करता है जिस तरह आप इसकी सेटिंग रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं म्यूजिक भी दिया गया है लुकिंग फॉर, स्लीव, वेदर, डाइलर जिस तरह से आपको यह मैन्यू सूट करता है आप उस तरीके से इसको सेट कर सकते हैं दोबारा मैं आप लोगों को बैक से दिखा देता हूँ इसके स्ट्रेप्स, यह रहे स्ट्रेप्स इसके और इजीली इसमें इन हो जाते हैं यह देखें, यह फर्स्ट और यह इसका नीचे का जो हिस्सा है इजीली चाहें तो आप मार्कीट से या ओनलाइन मार्कीट से इसके डिफरेंट कलर के स्ट्रेप्स भी ओर्डर कर सकते हैं और आप लोग यहां पर आप देखेंगे इस तरह से मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि यह कैसा लोग दे रही है और चाहें तो इसको आप इस तरह से सेट भी कर सकते हैं इस तरह से इन कर देंगे यह देखें जहां पर भी आपने इसको अपने साइज के हिसाब से सेट कर देना है इस तरह से और यह सेट हो जाएगी तो यह एक रिव्यू और टेस्ट के तोर पर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि यह किस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं फिलाल इसको रख देते हैं और चेक करते हैं कि इसके box के अंदर क्या दिया गया है box के अंदर उपर इन्होंने golden color mention किया गया लेकिन golden color ता सिर्फ इसका dial है और यह straps हैं वो pink color के हैं और यह देखें यह इसकी manual guide इसमें से आप लोगों को मैं दिखा दू manual guide इसकी smart ostrich band user manual यहां से भी आप इसका QR code scan कर सकते हैं और complete इसकी detail जो है वो इस manual के अंदर मौजूद है back पर Chinese है front पर English है आप पढ़ना चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं और बागी इसकी price के अवाले से मैं आप लोगों को बता दूँ यह आपको जहतर online market से ही मिल सकती है इसकी price जो है वो 5000 rupees प्राइस है इसकी और आप लोग अगर इसको buy करना चाहें तो Z52 mini smart watch 8 series की यह smart watch है आप लोग इसको buy कर सकते हैं तो यह थी हमारी आज की unboxing Z52 mini की और मुकमल detail के साथ मैंने आप लोगों को guide किया और अगली वीडियो में फिर आजिर होंगे जब तक के लिए Allah हाफिज